हेलो एवरिवन वेल्कम बैक तो माई चैनल कुकवित काफिया तो कैसे हैं आप सब आई हो कि आप सब थीक होंगे आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ नहारी की बहुत जादा स्पेशल रेसिपी इतनी इजी रेसिपी है आप इसको देखके जटपट नहारी बना सकते हैं और बहुत जादा मज़े की नहारी ये बनके तयार होती है तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं नारी बनाने के लिए एक special masala तयार करेंगे हम तो इसके लिए मैं लिए यहाँ पर दो टेबल स्पून धनिया तो साबुद धनिया यूज़ करनी हमें यहाँ और एक टेबल स्पून ले लिए हैं लॉंग गरम होती हैं तो जादा ना यूज़ करें फिर दो बड़े चमच मैं ले लिया है यहां पर सफैबवाला जीरा जो नॉर्मलमी हम घर में यूज़ करते हैं यह वह इवाला है और मैंने हम ले ली है काली मिर्ची घरमच मैं लिया तकरेबन एक चवादाई मैं ले लिया है शाइफल का टुकुटण के टुकड़ा तेसवात के पत्ते, एक दाल चीनी का टुकड़ा ले लिया है मैंने यहापर, एक बादियान का फूल, और तीन से चार मही आपर ले रही हूं जावित्री, और यहापर ले लिया है बड़ी इलाइची, यहापर ले लिया है मैंने यह कबाब चीनी, तो यह काली मिर्ची की तर जरूर एड़ करें इन दो मिसालो को क्योंकि इन से बहुत अच्छा टेस्ट आता है खुश्बू फिर मैंने यहापर ले लिया है शाह जीरा तो इसको भी एड़ करें जरूर इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है और बिल्कुल भी स्किप ना करें और यह नॉर्मली जीरे स अगर आपके पास सॉांट का पाउडर है तो उसको आप मैं आपके पास मार्केट मासाला है नारे का तो आप भी इसमें यूज कर सकते हैं लेकिन यहाँ चाली मचा यहां पर ब्लीच माण ca मैं भी आ बूछा जाए हमारे को यहाँ आज़री यहां पर एक से और चमच के तो बड़े चमच में इसमे आड़ करूंगी धनिया पवॉडर तो हमें उसको इसमे शाल निया मिवीत टनायी ऑद कर लना है क्योंकि सुध probability मशाले में में पियार करेंगे पिर देखिए यहापर सब मैंने अच्छे से ग्राइंड कर लिया और यह बहुत अच्छे से मिक्स हो गई है सारी चीजे और इनको मैं अच्छे से ग्राइंड कर लिया है अब मैं इसमें डालूगी टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक जितना आपको नमक खाना पसंद हो उसके हि हमाइड की ग्राइड का तो एक से लियर चम्मच मैं इसमें नमक आइट कर दें हूँ यह लहोरी नमक है अब देखिए मैंने सारा मसाले को इच्छे से ग्राइड कर लिया और एक प्लेट में निकाल लिया है अब मैं इसको एक साइड रग दूँगी अब मैं यहा पर कू जो है थोड़ा बारीक काट है मैंने अब इसको बस इतना ही पकाना है जादा इसको ब्राउन नहीं करना बस हलके से जब कच्छा पन आपको दिखने लगी तो इसमें डाल दूगी गोष्ट तो मैंने यहाँ पर तकरीबन एक किलो यह गोष्ट ले लिया है इसको अच्छे से म ठी है एक एक कर लेना है और यहां पर र साथ मैं अट कर दूंगी पल्छका पेस्ट तो यहाँ पर मैंने दू बड़े चिमश नहीं चला रहा है इसको डाले इसको और उन्युमन बसमे से पकाले अगर के डखा ह요 esries लिए लिए सकी हैं इक मैं एक किलो गोष्च के ही रिक्स है तो आगरुए मैं साल्वात में सामरी अँट थार ज्याद हो जा लिए एक्छ घरह कर दूगी अगराई आप नहीं बनाया तो इसको अब सकते हैं आपको बाहर समंगाने के जरूत नहीं पड़ेगी अब देखी मैं इसमें मसाला डाल दिया है इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी और इसको कुछ दर जो है मसाले कसाथ यहां पर पका लूँगी मसाला डालते ही आप देखेंगे के कलर बहुत अच्छा आएगा और ही आप बP बढ़ यह देखने में यह लगेगा भी आप देख सकते हैं याँ अपर साथ ही मैं इसमें पर यह पानी यह पानी आएट कर दिया है मैंने इसमें एक से तफाइर घ्लास अब लास्ट में इट करूँगी यह जो नली है इसको जो है लास्ट में इट करना है वरना अगर आप इसको पहले ही पका लेंगे साथ में तो इसके जो सारे अंदर का होता है वो निकल जाएगा उफ में सीटे लगा लूँगी अब इसमें 3-4 सीटे लगा रही है और इसको मीडियम फ्लेम पे रख देना है साद ही मैंने यहापर ले लिया एक फ्राइपन इसमें डालूँगी मैं डेड़ शमज बेसन का और इसको डालके मीडियम फ्लेम पर मतलब लोग रखनी है फ्लेम को और इसको अच्छे से भून लेना है बेसन का जब तक भूनना है जब तक इसका कलर चेंज नहीं हो जाता तो यहां पर आप इसका कलर देख सकते हैं और मैं आपको दिखाऊंगी जब यह भून जाएगा उसके बाद का कलर यह देखिए यह बहुत अच्छे से भून गया है खुश्बू भी बहुत अच्छी आने लगी है अब मैं इसको उतार लुँगे और चन्ध में चाण कर इसके जो यह मूट मोटेज़़ आपको चंक्स देख रहा है और भी नमस नहीं बनेगे और बहुत अच्छे से नहरी की थिकनस भी हो जाएगी तो इसलिए मैं इसको अच्छे से घोल कर यहां पर ढाल लें हो बेसन को इससे बहुत अच्छा टेस्टी भी आएगा और गाड़ी भी बहुत अच्छे से हो जाएगी यह बिल्कुल देखिए इसको कंसिस्टेंसी एकदम पतली रखनी है ज्यादा गाड़ी नहीं रखनी यह हो गया है अब मैं यहां पर कूकर खोलके देखती हूं हमाई नहारी जो है वह तयार हुई है नहीं यह देखिए यह बहुत अच्छे से तयार होगी यह सारा ओली इनने अच्छे से रिलीज कर दिया है तो इसका जो ऑईल है ऊपर-उपर ओड़का वह निकालके एक कटोरी म तो यहाँ पर मैंने एक बड़ा सा भगोना ले लिया है इसमें सारी नहरी पलेट दिये और सारी तरी भी मैंने देखिए इसके उतार लिये साथ ही मैं इसमें अब आइट करूंगी बेसन का घोल जो मैंने बना के रखा था तो इसको डालते ही है आप देखेंगे इसकी consistency बहुत ज़्यादा चेंज रहाएगी अभी यह काफी पतली है और मैं आपको बाद में दिखाऊंगी कुछ देर इसको पकाने के बाद तो अब मै इसको प्यास को fry कर सकते हैं और इसका powder बनाके डाल दें और आप चाहने तो मार्किर से भी तलीवी प्यास आती है उसका powder बनाके भी डाल सकते हैं या फिर आप इसको store करके भी रख सकते हैं अब मैं इसको हलकी आच पर जब तक पकाऊंगी जब तक इसकी consistency गाड़ी नहीं ह जाती तो अब मैं इस पर ढखकन ढख दूँगी और इसको कुछ दिर पका लोगी ऐसे ही 10-15 मिनट तक हलकी आच पर पकाना है जादा तेज आच नहीं करनी अब देखे मैंने इसको 10-15 मिनट पकाया है सिर्फ और इसकी consistency देखे पकने के बाद कितनी कम रह गई है पहले काफ जो हरी मिर्ची होती है वो काटली है मैंने और क्याऊकि नहारी में डलके बहुत अच्छी लगती है नी वो काटली है मैंने हिहां पर देखिए उतरी ले लिए बिल्कुल इसी तरीके से नहारी बनके त्यार हुई है साथी मैं इस पे डालनी हूँ अद्रक के लच्छे प्यूंकि यह डाल के नहारी बहुत टेस्टे लगते हैं और हरी मिर्चे डालनी हूँ तो लीजे रेडी हो चुकि हमारे टेस्टे से नहारी की रेसिपी तो यह बहुत ज़्यादा टेस्टी बनके त्यार हुई है आप भी इसको एक बार ट्राय ज़रूर करें अगर आप इसको घर में ट्राय करेंगे तो आपको बाहर से मंगाना बंद कर देंगे इतनी ज़्यादा टेस्टे लगते हैं और बहुत ही जटबट बनके त्यार भी हो जाती है तो अगर आपको इस रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दें मेरे चैनल पर नहीं है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें और जादा जादा शेयर करें मुझे कमेंट में बता आपको इस रेसिपी कैसे लगी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू टेस्टिद रेसिपी के साथ थैंक्स फॉर वाचिंग लिज वीडियो